नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 10 Hindi के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आप सभी के बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको जिस तरह का क्वेश्चन बता रहा हूँ, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आप सभी के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आप लोग वीडियो पर अंत तक बने रहें। और इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि जो आपका आने वाले सब्जेक्ट का एग्जाम है उसका भी वीडियो इस चैनल के माध्यम से अपलोड किया जाएगा। तो चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो देखिए, खंड क में आपका एक आपका गद्यांश दिया हुआ है, तो ये गद्यांश और पद्यांश आप लोग खुद से बना लीजिएगा। हम लोग यहाँ पे आपका डायरेक्ट जो व्याकरण वाला क्वेश्चन है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 9 से हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट डिस्कस करते हुए चलते हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 9 आपका क्या है कि जिस वाक्य में कर्ता क्रिया और कर्म उपस्थित हो वहां कौन सी क्रिया होती है। तो देखिए, जिसमें आपका कर्ता क्रिया और आपका कर्म, ठीक है, ये तीनों अगर उपस्थित हो ना तो वहां पे आपका सकर्मक क्रिया होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, सकर्मक क्रिया। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि कौन सा वाक्य अकर्मक क्रिया का उदाहरण है। तो पिछला वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि अगर कोई भी वाक्य दिया रहे और पहचानने को बोले कि इनमें से कौन सा अकर्मक क्रिया है और तो कौन सा सकर्मक क्रिया है, तो मैंने आपको बताया था कि क्रियापद के पहले आप लोग क्या और किसे लगा करके प्रश्न पूछे, क्या और किसे लगा करके प्रश्न पूछिए। अगर उत्तर मिलता है तो समझ जाइए वो आपका सकर्मक क्रिया है, अगर उत्तर नहीं मिलता है तो समझ जाइए वो आपका अकर्मक क्रिया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे ये वाक्य दिया हुआ है, ठीक है, कि गीता पत्र लिखती है, तो ये जो आपका क्रियापद है, इस क्रियापद के पहले आप यहाँ पे क्या लगा करके पूछिए प्रश्न, यानी कि क्या लिखती है, तो जवाब मिल रहा है पत्र लिखती है, ठीक है, तो ये सकर्मक क्रिया हो जाएगा। उसके बाद है बंदर नाचता है, तो ये आपका नाचता है, ये क्या है, क्रियापद है। अब इसके पहले आप क्या लगा करके प्रश्न पूछिए, क्या नाचता है, तो जवाब मिल रहा है क्या नाचता है, नहीं कौन नाचता है तब जवाब मिलता बंदर है, ठीक है, बंदर नाचता है। लेकिन क्या पूछने से, क्या नाचता है पूछने से ये जवाब नहीं मिल रहा है। अगर पूछते कि कौन नाचता है तब उत्तर मिलता है कि बंदर नाचता है, लेकिन यहाँ पे क्या लगा करके प्रश्न पूछने से कोई भी जवाब नहीं मिल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका अकर्मक क्रिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोग पहचान सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि मैंने संदेश भिजवाया, क्रिया के भेद का नाम बताएं। तो मैंने आपको बताया था कि जहां पे भिजवाया, लिखवाया, खिलवाया, मतलब वाया वाया वाला जहां पे आपको दिखे वहां पे क्या हो जाएगा, वहां पे आपका प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रेरणार्थक क्रिया। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि दादी बच्चों को कहानी सुनाती है, इसमें क्रियापद कौन सा है। तो क्रियापद कौन सा हो जाएगा, सुनाती है, क्या सुनाती है, ये आपको सुनाती है आपका, ये क्या हो जाएगा, क्रियापद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, सुनाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा गया, वाक्य कौन सा भेद है। तो देखिए पिताजी के द्वारा अखबार पढ़ा गया, यहाँ पे वाक्य नहीं होगा, वाच्य होगा, ठीक है, क्या होगा, वाच्य होगा। तो ये वाच्य कौन सा भेद है, तो ये आपका कर्म वाच्य है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कर्म वाच्य। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कृत वाच्य वाक्यों में कर्ता के क्रिया खाली स्थान होती है। तो कृतवाच्य वाक्यों में आपका कर्ता की क्रिया की क्या होती है? प्रधानता होती है कि निरस्तता होती है, सरलता होती है, तो इनमें कोई, इनमें से कोई नहीं। तो ये आपका क्रिया की प्रधानता होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा, प्रधानता होती है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि गर्मियों में खूब आम खाया जाता है, ये कौन सा वाच्य का प्रकार है, ठीक है। कर्मवाच्य है कि भाववाच्य है कि कृतवाच्य है? तो गर्मियों में खूब आम खाया जाता है, ये आपका भाववाच्य है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा भाववाच्य। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि अथाशक्ति कौन सा समास है? तो अथाशक्ति आपका यहाँ पे देखिए अथा लगा हुआ है, तो ये आपका हो जाएगा आपका अव्ययीभाव समास, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा अव्ययीभाव समास। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि दो या दो से अधिक पदों के मेल को क्या कहते हैं? तो दो या दो से अधिक पदों के मेल को आपका समास कहा जाता है। क्या कहा जाता है? याद रखिएगा समास कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा समास। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि जलज का, जलज का अनेकार्थी नहीं है। तो जलज का अनेकार्थी आपका ये बादल नहीं होगा। जलज का अनेकार्थी आपका मछली भी होता है, मोती भी होता है और कमल भी होता है, ठीक है। बादल नहीं होता है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बादल। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि समुच्चय बोधक अव्यय के दो प्रमुख भेद कौन से हैं? तो देखिए समुच्चय बोधक अव्यय के दो प्रमुख भेद आपका ये आपका समानाधिकरण और आपका वैधिकरण, ये दो भेद है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि विद्यार्थी अध्ययन खाली स्थान सफल नहीं हो सकते, रिक्त स्थान को उचित अव्यय अव्यय होगा, यानी कि यहाँ पे क्या अव्यय भराएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भराएगा आपका के बिना, यानी कि विद्यार्थी अध्ययन के बिना सफल नहीं हो सकते, यानी कि पास नहीं हो सकते बिना पढ़ाई के, ठीक है। सो यहाँ कहने का मतलब हुआ तो यहाँ पे कौन सा अव्यय भराएगा, के बिना, ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि मिश्र वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य और शेष कौन सा उपवाक्य होता है? देखिए मिश्र वाक्य में आपका एक प्रधान उपवाक्य होता है और शेष कौन सा उपवाक्य होता है? तो याद रखिएगा शेष शेष आपका आश्रित उपवाक्य होता है। कौन सा उपवाक्य? तो याद रखिएगा आश्रित उपवाक्य होता है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे आपका पाठ्य पुस्तक का क्वेश्चन है, ठीक है, और ये जो आपका यहाँ पे गद्यांश दिया गया है ये आपकी किताब से गद्यांश दिया गया है, ठीक है। तो इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो ये आपका बाल गोविंद बाल गोविंद भगत वाला जो चैप्टर है उससे लिया गया है, ठीक है, कि बाल गोविंद भगत मंझले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे, साठ से ऊपर के ही होंगे, यानी कि उसकी आयु साठ से ऊपर के ही होंगे, बाल पक गए थे, लंबी दाढ़ी या जटा जुड़ तो नहीं सकते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफेद बालों से ही जगमगा क्या रहता था। मतलब इसको पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो उसी चैप्टर से लिया हुआ है, तो इसको क्वेश्चन आंसर को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन क्या है आपका कि बाल भोग बाल गोविंद भगत का कद कैसा था? तो शुरू में ही पढ़ें, महिला कद का था, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि बाल गोविंद भगत गले में कैसी माला बांधे रहते थे? तो ये आपका तुलसी की माला बांधे रहते थे, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा तुलसी की। अगला क्वेश्चन, अगला यहाँ पे देखिए एक और आपका पद्यांश दिया गया है कि अमीरुद्दीन का जन्म आपका डुमराव बिहार के एक संगीत प्रेमी गांव में हुआ है। पांच ये पाँच छः वर्ष डुमराव में बिताकर वह नाना के घर ननिहाल में, ननिहाल काशी में आ गया। डुमराव का इतिहास में कोई स्थान बनता हो ऐसा कहीं नहीं लगा है कभी। फिर ये फिर भी यह ज़रूरी है कि सहनाई और डुमराव एक दूसरे के लिए उपयोगी है, ठीक है। तो इसको पढ़ लिए। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है कि अमीरुद्दीन का जन्म कहाँ हुआ था? तो पढ़ें डुमराव में हुआ था भाई सब। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कौन कौन एक दूसरे के लिए उपयोगी है? तो आपका सहनाई और डुमराव, ठीक है, एक दूसरे के लिए उपयोगी है। लास्ट लाइन में ही पढ़े हैं, देखिए यहाँ पे आपका कि सहनाई और डुमराव एक दूसरे के लिए उपयोगी है। मतलब पैसेज वाला क्वेश्चन आप लोग आसानी से सॉल्व कर लीजिए, उसी में सारा आंसर तो रहबे करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे आपका एक काव्यांश दिया गया है कि तु, तुम्हारी यह दुरंतित मुस्कान धन्य तुम माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी में इतर में अन्य, अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कतर कतराती रही मधुपरक, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका ये जो प्रस्तुत पंक्तियाँ है इसका लेखक कौन है? तो याद रखिएगा इसके लेखक आपका यानी कि कवि नागा अर्जुन है। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपकी किताब में जो कविता है कौन से कविता से इस काव्यांश को लिया गया, कमेंट करिएगा फटाक से। अगला क्वेश्चन क्या है कि दंतुरित का अर्थ है, तो दंतुरित का क्या अर्थ है भाई साहब? तो दंतुरित का अर्थ होगा आपका नए नए दांत। क्या हो जाएगा? नए नए दांत दंतुरित का अर्थ होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका कि बालुक बोली, ठीक है, बोधे नहीं तो ही, यहाँ पे उपयुक्त काव्य की पंक्ति आपके रचयिता क्या कवि रचयिता यानी कि कवि का नाम क्या है? तो इसका रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता आपका हो जाएंगे आपका ये तुलसीदास है। कौन है? तुलसीदास। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे जो आपका पंक्ति है बालुक बोली बद बधो नहीं तो ही, ठीक है, तो इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें अनु आपका अनुप्रास अलंकार है। कौन सा अलंकार? अनुप्रास अलंकार है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया बच्चों कि कृष्ण का संदेश सुनकर गोपियों की स्थिति कैसी हो गई? तो कृष्ण का कृष्ण का जो संदेश है बच्चों इसको सुन करके जो गोपियों की स्थिति थी ये आपका विरह की आग जग जलने जैसी हो गई थी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, विरह की आग जगी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे तीसरी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको चालीस टोटल बताता हूँ, ठीक है। मतलब तीस ही आएंगे लेकिन दस मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन क्या है आपका इक्कीसवां क्वेश्चन कि उत्साह कविता किन अर्थों अर्थों और अर्थों और इशारा करती है? तो उत्साह कविता किन अर्थों की ओर इशारा करती है? तो आपका ललित कल्पना, क्रांति चेतना के साथ नव निर्माण नव संचार की ओर इशारा करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि मुख्य गायक यहाँ पे गायक होगा, ठीक है, मुख्य गायक की आवाज़ कैसी थी? तो मुख्य गायक की जो आवाज़ थी ये आपका चट्टान जैसी भारी थी। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि धुंधला प्रकाश किसका प्रतीक है? तो धुंधला प्रकाश आपका यह अस्पष्ट सुख का प्रतीक है। किसका प्रतीक है? तो याद रखिएगा यह अस्पष्ट सुख का प्रतीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि मृग तृष्णा का अर्थ है, तो मृग तृष्णा का अर्थ होता है ये हो जाता है आपका छलावा। क्या हो जाता है इसका अर्थ? छलावा होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि पाठ माता का आंचल में ये मरदुये शब्द किसने किसने किसके लिए प्रयोग किया है? तो यहाँ पे मृदुवे शब्द का प्रयोग किसने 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 किसके लिए किया है? तो इस चैप्टर में माता के आंचल में, तो यहाँ पे आपका लेखक की माता ने लेखक के पिता के लिए किया है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि मूर्तिकार के ने अंत में मूर्ति के नाक के लिए क्या सुझाव दिया था? तो सुझाव यही दिया था कि जिंदा आदमी का नाक लगा दिया जाए, यही इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन क्या है कि साना साना हाथ जोड़ी प्रार्थना लेखिका ने किस देश की युक्ति से सीखी थी? तो ये आपका श्रीलंका के युक्ति से, सॉरी ये आपका नेपाल के युक्ति से सीखा था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा नेपाल के, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कैप्टन कौन था? तो कैप्टन चश्मा बेचने वाला था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा चश्मा बेचने वाला। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन आपका क्या है यहाँ पे कि लेखक ने खीरा खाने से क्यों इनकार कर दिया? तो लेखक ने खीरा खाने से इसलिए इनकार कर दिया यहाँ पे उसको आत्मसम्मान की रक्षा के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा आत्मसम्मान की रक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि फादर कामिल बुल्के हिंदी को किस रूप में देखना चाहते थे? तो फादर कामिल बुल्के आपका हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते थे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा राष्ट्रभाषा के रूप में, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे जो भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये मैंने आप सभी को करवा दिया। सब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करवा दूंगा आपको, ठीक है। बाकी बात आप लोग व्याकरण व्याकरण का अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, लेटर लिखने का प्रैक्टिस आप लोग अच्छे से कर लीजिए, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो आने वाले सब्जेक्ट का वीडियो है ये यहाँ पे मैं आपको अपलोड कर दूंगा। और इसी तरह के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे जिस तरह का मैं आपको बता रहा हूँ, देख लीजिएगा आप लोग आकर के, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं, लेकिन सारा क्वेश्चन को आप लोग लेना अच्छा से आपको पढ़ लेना है एक बार क्वेश्चन, ठीक है। एक बार एक नज़र मार लीजिए क्वेश्चन पे, सारा आज हो ही गया होगा। और आप लोग एक बार लिखने का प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन का लिखने का प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि वहाँ पे आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए।